नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे आज की इस नए वीडियो में। तो आज मैं आपको बता, लगभग मोस्टली लोगों का एडमिशन हो गया होगा, ठीक है। तो क्लासेस भी नहीं चल रही हैं और अभी शेड्यूल भी नहीं है कि कब से चलेंगी, कोई शेड्यूल आया नहीं है, लेकिन आपके सिलेबस और टाइम टेबल आपकी ऑफिशियल साइट पर अपलोड हो चुके हैं, आप उन्हें जाकर डाउनलोड कर लीजिए और अपने पढ़ाई शुरू करिए, ठीक है। बुक्स वगैरह मैं बता दे रहा हूँ, आप आज आपको पॉलिटिकल साइंस की जो भी बुक्स लगेगी, जो भी ऑफिशियली आपके प्रोफेसर रिकमेंड करते हैं फर्स्ट ईयर स्टूडेंट के लिए, मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। फिर चाहे वो आप ऑफिशियल मेन कैंपस के स्टूडेंट हो या फिर किसी affiliated C M P, I S D C, Arya Kanya, J T, जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज हैं, एफिलेटेड कॉलेज हैं, उन सब में सेम वही सिलेबस, वही बुक, वही चीज़ें, वही पेपर, सब कुछ वही होता है, ठीक है। तो ये सिलेबस जो है दो हज़ार तेरह और चौदह का है, क्योंकि दो हज़ार तेरह और चौदह से कोई भी अमेंडमेंट, कोई भी ये समझ लो इसमें हटाया नहीं गया। दो हज़ार तेरह वाला सिलेबस चल रहा है अभी तक इलाहाबाद विश्वविद्यालय में, ठीक है। तो लेकिन इस बार ड्यू टू पेंडेमिक क्या किया गया है, आपके सिलेबस में थोड़ा सा कर्टेलमेंट हुआ है, थोड़ा सा हट कम हुआ है। तो वो क्या कम हुआ है मैं आपको बताता हूँ। देखिए, ये बीए पार्ट फर्स्ट है, इसमें पहले पेपर में दो पेपर होता है आपका, ठीक है। जितने भी सब्जेक्ट हैं, इकोनॉमिक्स की बात छोड़ दिया जाए, उसमें तीन पेपर हैं मैं भी, तो बाकी जितने भी हैं, पॉलिटिकल साइंस हो गया, हिस्ट्री हो गया, जो भी है, तो उसमें आपको दो दो पेपर देने होंगे। तो बीए पार्ट फर्स्ट में आपको पॉलिटिकल साइंस में पहले पहला पेपर जो देना है वो Political Theory है, ठीक है। दूसरा पेपर जो आपको देना है वो है theory and practice of modern governments with special reference to UK, USA, China and India. लेकिन इस बार चाइना को हटा दिया गया, ठीक है। ये Constitution आपको इसमें पढ़ने हैं यूके का, यूएसए का, इंडिया का और चाइना का, लेकिन चाइना को इस बार हटा दिया गया है। सिर्फ तीन कंट्रीज़ आपको पढ़नी है। यूके, यूएसए आठ आठ पढ़ने के साथ साथ पढ़ने के कॉन्स्टिट्यूशन, Constitution है, तो इनको छोड़िए आप, ठीक है। इनकी बुक्स लेने की भी ज़रूरत नहीं है, गूगल से आप पढ़ लेंगे। और Indian Constitution की आपको एक बुक लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो मैं पहले आपको पहले पेपर की बुक बता देता हूँ, Political Theory. Political Theory उसके लिए जो बेस्ट बुक है, जो रिकमेंडेड बुक्स है आपके प्रोफेसर की, ठीक है, तो वह है OP Gauba, ठीक है। OP Gauba first year के लिए, फिर चाहे आप हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं या फिर इंग्लिश मीडियम, अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं जेड सेक्शन के, तो आप वहाँ पे OP Gauba ले सकते हो इंग्लिश मीडियम वाली। बाकी हिंदी मीडियम के हैं तो हिंदी मीडियम इसका दोनों चलता है, ठीक है, दोनों वर्जन आते हैं मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है। और थोड़ा सा क्या है, OP Gauba इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि ये इजी टू अंडरस्टैंड है, आप इजीली इसको ले सकते हो, लेने का <laughs> मतलब अंडरस्टैंड समझ सकते हो, ठीक है। बाकी दो एक और बुक्स है Andrew Heywood, Andrew Heywood, ठीक है, Andrew Heywood, ये थोड़ा महंगी बुक है और इसकी जो लैंग्वेज है वो थोड़ा सा उन मीन्स OP Gauba से थोड़ा सा बेटर नहीं कह सकते हो, डिफ़िकल्ट है, ठीक है। Andrew Heywood की जो लैंग्वेज है वो डिफ़िकल्ट है, आपको समझने में डिक्शनरी की हेल्प लेनी पड़ेगी, गूगल की हेल्प लेनी पड़ेगी, इसलिए OP Gauba ले लीजिए, बहुत ही अच्छी बुक है, ठीक है। आपको आगे यूपीएससी वगैरह में भी हेल्प करेगी बहुत ज़्यादा, ठीक है। और जो दूसरा पेपर है आपका, देखिए इसमें यूनिट फर्स्ट, यूनिट फर्स्ट है, यूनिट सेकेंड है, यूनिट थर्ड है, यूनिट फोर्थ है। यहाँ आपको फर्स्ट पेपर से यूनिट फिफ्थ हटा दी गई है, ठीक है। यूनिट फिफ्थ आपको नहीं पढ़ना, लेकिन पढ़ना होगा, आप अभी मत पढ़िए, अभी तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू पढ़िए, लेकिन यूनिट फिफ्थ जो है इंपॉर्टेंट यूनिट है, उसको पढ़ना ही पड़ेगा। तो दूसरा पेपर, दूसरे पेपर की बात अगर करें तो आप दूसरे पेपर के लिए एक आती है एसी कपूर, ठीक है। एसी कपूर कई सारी बुक्स हैं इसकी। एसी कपूर की फॉर सिलेक्टेड Constitution है। हरी, अगर हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं तो हरि मोहन जैन की पंच संविधान है, जिसमें यूके, यूएसए, चाइना, जापान, इंडिया, इन सब का मिल सकता है, मिल, मिल इनकी बुक्स है, ठीक है। बाकी M.Laxmikant, मैं आपको कहूँगा कोई बुक मत लीजिए, ठीक है, क्योंकि आपको यूके, यूएसए या गूगल से ईजिली मिल जाएंगे, आपको यूट्यूब पर अच्छे से समझ में आ जाएगा। लेकिन M.Laxmikant आपको यूपीएससी की प्रिपरेशन करनी है, बहुत सारी चीज़ें हैं, ये तो पढ़ना ही है, हर हाल में पढ़ना है। तो ये M.Laxmikant आप ले लीजिए, इसमें आपको इंडिया के Constitution से रिलेटेड हर एक पॉइंट मिल जाएगा, ठीक है, बहुत ही अच्छे से। तो इसे आप हिंदी वाले भी ले सकते हैं, इंग्लिश वाले, दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है मार्केट में, ठीक है। नीचे लिंक भी दिया गया है, आप वहाँ से भी ले सकते हो इसको, ठीक है। तो ये दो चार बुक्स हैं, मीन्स पहले पेपर के लिए आप OP Gauba ले लीजिए, ठीक है, चाहे फिर हिंदी मीडियम हो या इंग्लिश मीडियम हो, दोनों लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। और दूसरे बुक, दूसरे पेपर के लिए आप M.Laxmikant ले लो, ठीक है। और बाकी आपको अच्छे से पढ़ना है, अच्छे का मतलब कम पढ़ना है, या फिर आप M.Laxmikant नहीं पढ़ना चाहते हो, तब सिलेक्टेड Constitution AC Kapoor की है, उसको ले सकते हो, या फिर DD Basu की है An Introduction to constitution of India, Hindi English दोनों में अवेलेबल है, आपको नीचे लिंक मिलेगा। तो ये सब ठीक है, लेकिन ये परफेक्ट नहीं है, ठीक है। परफेक्ट का मतलब आपको आगे भी तो देखने हैं एग्जाम्स वगैरह, तो उसके लिए M.Laxmikant better है, ठीक है। बाकी जो भी डाउट है, मैं डाउट वगैरह तो मैं क्लियर नहीं कर पाऊँगा फ़िलहाल, आपको जो नए सब दूसरे सब्जेक्ट है उसका मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तब तक आप अपना ख्याल रखिए और सिलेबस डाउनलोड कर कर पढ़ाई करिए, ठीक है। बुक्स ऑर्डर कर दीजिए या फिर जाके मार्केट में ले लीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिए, समय कम है, पढ़ते रहिए, <laughs> ठीक है।